स्टूडेंट्स 28 जून 2023 के जो इम्पोर्टेंट एडिटोरियल्स हैं उन्हें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। हमारा फर्स्ट इम्पोर्टेंट एडिटोरियल है मेडिकल एजुकेशन के रिगार्डिंग में। रिसेंटली नेशनल मेडिकल कमीशन के द्वारा मेडिकल एजुकेशन को बेटर वे में प्रमोट करने के रिगार्डिंग में कुछ गाइडलाइंस हैं या कुछ रेगुलेशंस हैं उन्हें इशू किया गया था। तो उन सब के बारे में हम बात करेंगे कि क्या इंपॉर्टेंट रेगुलेशंस हैं, किस तरीके से मेडिकल एजुकेशन को यहाँ पे पेशेंट ओरिएंटेड या आउटकम ओरिएंटेड बनाने की कोशिश की गई है। सो जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। सेकंड इम्पोर्टेंट हमारा जो एडिटोरियल है वो मानसून के रिगार्डिंग में है कि कैसे यहाँ पे हमारा जो साउथ वेस्ट मानसून है उसके ऑन सेट के साथ ही यहाँ पे जो el Nino के इफ़ेक्ट है उसकी यहाँ पे बात की गई थी, उसको प्रेडिक्ट किया गया था। तो उसका क्या इफ़ेक्ट यहाँ पे देखने के लिए मिलता है, क्या गवर्नमेंट की कम्प्लीटली प्रिपरेशन है, क्योंकि आप देखिए मानसून की वजह से जो एग्रीकल्चर है उसके आउटपुट के ऊपर भी इफेक्ट होता है, प्रोडक्टिविटी यहाँ पे डिक्लाइन होती है अगर मानसून का यहाँ पे सप्रेशन देखने के लिए मिलता है due to the El Nino effect. तो यहाँ पे गवर्नमेंट की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, किस तरीके से प्रिपरेशन की गई है उनके द्वारा, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे इस एडिटोरियल के अंदर। तो स्टूडेंट्स आज का जो editorial discussion है उसे स्टार्ट करें। तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट एडिटोरियल जो मेडिकल एजुकेशन के रिगार्डिंग में है। स्टूडेंट्स आपको मेडिकल एजुकेशन के बारे में पता होना चाहिए कि इंडिया के अंदर में पर थाउजेंड जो पर्सनस हैं उनके अगर हम कंपैरिजन में डॉक्टर्स की जो प्रेजेंस है, डॉक्टर्स का जो एक आइडियलिस्टिक डाटा है, वहाँ पे इंडिया में जो प्रेजेंस है वो आपको काफ़ी कम देखने के लिए मिलती है डब्ल्यू एच ओ के जो रिकमेंडेशंस हैं उसके अकॉर्डिंग अकॉर्डिंग में। अगर हम मेडिकल एजुकेशन की बात करें तो गवर्नमेंट के द्वारा मेडिकल जो एजुकेशन है उसको रेगुलेट करने के द्वारा रूल्स को यहाँ पे इशू किया जाता है। लास्ट टाइम जो रूल्स इशू किए गए थे वो 1997 है। उस समय में जो जो ग्रेजुएट पर्सन है मेडिकल एजुकेशन के लिए उनके क्या इंपॉर्टेंट रूल्स होंगे उनको 97 के समय में इशू किया गया था। स्टूडेंट्स अभी रिसेंटली नेशनल मेडिकल कमीशन के द्वारा नए रूल्स को प्रपोज किया गया और फिर बाद में उनको टेन डेज के बाद में ही विड्रॉ किया है। अब ऐसा माना गया है कि आने वाले समय में जो हमारा जो नेशनल मेडिकल कमीशन है उसके द्वारा उन रूल्स को बेटर डिटेल के अंदर प्रेजेंट किया जाएगा कि जिससे यहाँ पे जो स्टूडेंट्स हैं, जो मेडिकल स्टूडेंट्स हैं, उनके जो पेरेंट्स हैं या स्टूडेंट्स हैं उनके बीच में कोई भी कन्फ्यूजन क्रिएट ना हो। स्टूडेंट्स अगर हम बात करें आइडियलिस्टिक रेशियो ना होने की वजह से और रिसेंटली हमारा अगर हम रूरल बैकग्राउंड की बात करें वहाँ पे मेडिकल प्रैक्टिशनर्स की प्रेजेंस ना होना एक इंडिया के अंदर काफ़ी बड़ा कंसर्न है कि मैक्सिमम जो मेडिकल ग्रेजुएट्स हैं वो अपनी जो प्रैक्टिस है या जो मेडिकल के लिए उनका जो रिलीफ है वो मैक्सिममली अर्बन एरियाज़ के अंदर सर्व करना चाहते हैं। तो उस ऐसे कुछ कंसर्न्स भी हैं मेडिकल एजुकेशन के रिगार्डिंग में, तो उनको भी डील किया गया है इन नए रूल्स के अंदर में। नए रूल्स को यहाँ पे पेशेंट ओरिएंटेड बनाया गया है, मेडिकल एजुकेशन को आउटपुट ओरिएंटेड है। यहाँ पे पेंडेमिक का जो आउटरीच है वो प्रोग्राम ऐड किया गया है कि पेंडेमिक पहले ट्वेंटी फाइव ईयर्स पहले नहीं हुआ करता था। तो आप देखें कि जो ट्वेंटी फाइव ईयर्स की ये जो जर्नी है लास्ट मेडिकल रूल्स की, ये काफ़ी ज़्यादा एक इम्पोर्टेंट असेसमेंट का काम करेगी कि कैसे हम यहाँ पे इन ट्वेंटी फाइव ईयर्स में हमारा जो मेडिकल वर्ल्ड है वो कम्प्लीटली चेंज हुआ है और नए रूल्स हमको लाने की ज़रूरत है। कौन-कौन से ऐसे एरियाज हैं जहाँ हमारे यहाँ पे जो कंसर्न्स हैं उसको रेज करते हैं। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे ट्वेंटी फाइव ईयर्स जो मेडिकल वर्ल्ड हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, चेंजेज यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलते हैं। तो इन चेंजेज को किस तरीके से डील किया जाए ये नए रूल्स के अंदर में मेंशन किया गया है। अगर हम नए रूल्स के बारे में बात करें तो नए रूल्स यहाँ पे मेडिकल एजुकेशन को मोर लर्नर सेंट्रिक बनाने की कोशिश की गई है कि मेडिकल एजुकेशन यहाँ पे लर्नर सेंट्रिक होनी चाहिए, जिससे कि पेशेंट सेंट्रिक और जेंडर सेंसिटिव है उसे अचीव किया जा सके मेडिकल प्रैक्टिस के दौरान में। आउटकम ओरिएंटेड बनाने की कोशिश की गई, एनवायरनमेंट अप्रोप्रिएट होना चाहिए, क्योंकि आप देखें कि मेडिकल वेस्ट भी आपको काफ़ी सारा देखने के लिए मिलता है, तो एनवायरनमेंट ओरिएंटेड यहाँ पे बनाने की कोशिश की गई है मेडिकल एजुकेशन को। नेक्स्ट अगर हम इंपॉर्टेंट बात करें तो यहाँ पे कुछ मेडिकल वैल्यूज़ या मेडिकल एथिक्स हैं जो नए यंग मेडिकल प्रैक्टिशनर्स हैं उनको ऐड करने की कोशिश की गई है नए रूल्स के द्वारा, क्योंकि आप देखें कि रिसेंटली वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट के द्वारा एक प्रपोजल है उसे इश्यू किया गया था कि जो नए मेडिकल प्रैक्टिशनर्स हैं वो रूरल एरिया के अंदर सर्व करेंगे कुछ समय के लिए, और उसके कुछ इंपॉर्टेंट जो इन्फॉर्मेशन थी उसको हमने हमारे editorial discussion के अंदर डिस्कस किया था। स्टूडेंट्स आप ये देखिए कि जो नए मेडिकल प्रैक्टिशनर्स हैं उनका आउटरीच प्रोग्राम को यहाँ पे डिस्कस किया गया है नए रूल्स के अंदर में कि इनको किस तरीके से रूरल एरियाज़ के अंदर सर्व करने का जो एथिक्स है उसको भी बताने की ज़रूरत है कि आप रूरल एरियाज़ के अंदर सर्व कीजिए। हाँ, हो सकता है कि वहाँ पे जो रिसोर्सेज की अवेलेबिलिटी है, जो ट्रांसपोर्ट की अवेलेबिलिटी है वो काफ़ी कम हो, but you you have to pay back your society. और ये आप अपना G S paper four ethical standard के अकॉर्डिंग भी देखिए कि जैसे कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के थ्रू बड़े-बड़े जो कॉर्पोरेट ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो सोसाइटी को एक पे बैक के कॉन्सेप्ट के थ्रू वर्क करते हैं, वैसे ही जैसे दरिद्र नारायण स्वामी विवेकानंदा के द्वारा दिया गया है, तो उन सबको यहाँ पर इम्प्रूव किया जाए। इसके साथ साथ यहाँ पे पेंडेमिक मॉड्यूल को ऐड किया गया है कि कैसे यहाँ पे कोविड नाइन्टीन से पहले पेंडेमिक की सिचुएशन नहीं हुआ करती थी, तो उस एक हार्श पेंडेमिक सिचुएशन के अंदर इन लोगों को किस तरीके से सर्व करना है उन सब की बात की गई है मेडिकल प्रैक्टिस के अकॉर्डिंग में।
स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें नेक्स्ट इंपॉर्टेंट एडिटोरियल के बारे में तो अल नीनो इफेक्ट के बारे में है कि अल नीनो का किस तरीके से इफेक्ट होगा। अब देखिए कि स्टूडेंट्स, अगर हम हमारे साउथ वेस्ट मानसून की बात करें तो इसके ऑन सेट के समय ही इसका अबनॉर्मल बिहेवियर है वो देखने के लिए मिला। ऑन सेट के साथ ही जो साउथ वेस्ट मानसून है वो काफ़ी कम सम, लेट समय में यहाँ पे इसका जो ओरिजिन है वो हुआ। और आप देखिए कि ऑन सेट काफ़ी लेट हुआ। उसके बाद में मानसून को ऐसा माना गया था कि जो हमारा नॉर्थ वेस्ट का जो एरिया है वहाँ पे काफ़ी लेट तक मानसून पहुँचेगा और फिर अनएक्सपेक्टेड वे में जो मानसून है वो या आपको देखने के लिए मिलेगा कि नॉर्थ वेस्ट इंडिया के अंदर सडनली यहाँ पे पहुँचता है। तो उसकी वजह से यहाँ पे जो एकदम से अबनॉर्मल सिचुएशंस है वो देखने के लिए मिलती हैं मानसून के ऑन सेट के साथ ही। इस साल का जो ईयर है उसको अल नीनो का ईयर भी यहाँ पे डिक्लेयर किया गया है। अब अल नीनो का आपको पता है कि अल नीनो के अंदर बेसिकली क्या होता है, अबनॉर्मल वार्मिंग की जो सिचुएशन है वो आपको देखने के लिए मिलती है सेंट्रल एंड द ईस्टर्न जो पैसिफिक जो ट्रॉपिकल ओशियन का पैसिफिक रीजन है, पैसिफिक ओशियन का जो ट्रॉपिकल रीजन है उसके अंदर में। और हिस्टोरिकली अल नीनो को जाना जाता है कि इंडिया के अंदर जो रेनफॉल है उसे ये सप्रेस करता है। तो वन ऑफ द काइंड एक यहाँ पे कॉशियस होने की ज़रूरत है, गवर्नमेंट को भी अपने स्टेप्स को लेने की ज़रूरत है। इसी के साथ साथ आप देखिए कि ओवरऑल अभी तक के हम समय को अगर हम कैलकुलेट करें तो आईएमडी ने प्रेडिक्ट किया है कि यहाँ पे जो 27% है जो मानसून डेफिसिट आपको देखने के लिए मिला है कि अभी ऑल ओवर इंडिया में जितना रेन होना चाहिए था उतना रेन नहीं हो पाया है। तो ओवरऑल मानसून अभी से जो डेफिसिट है वो आपको देखने के लिए मिला है। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें मानसून के बारे में तो मानसून वेरी इंपॉर्टेंट है। जून के अंदर जितना इम्पोर्टेंट है वैसे ही जुलाई और अगस्त के अंदर भी इम्पोर्टेंट है। वो जो हमारी अगर जो हम बात करें खरीफ की जो क्रॉप है उसके लिए भी, इवन रबी की क्रॉप को भी हमारा जो मानसून है, अगर अच्छा मानसून है तो रबी का जो सोइंग सीजन है उसके अंदर कम से कम ग्राउंड वाटर है वो यूज़ होगा। तो इस तरीके से यहाँ पे जो मानसून है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है दोनों ही सीजन्स के लिए ही। जैसे आप देखिए कि अगर हम सबनॉर्मल रेन्स को यहाँ पे रिसीव करते हैं मानसून सीजन के समय में, जून टू सितंबर के समय में, तो ये पोटेंशियली इम्पैक्ट करता है नॉट ओनली द करंट जो खरीफ का जो सीजन है, इसके साथ साथ जो रबी का सीजन है उसे भी इफ़ेक्ट करता है, क्योंकि रबी का जो ग्रोइंग सीजन है उसके अंदर में जो ग्राउंड वाटर है, जो डैम रिजर्वेयर्स हैं उनको यूज़ किया जाता है, तो उसको भी यहाँ पे इफ़ेक्ट आपको देखने के लिए मिलता है। स्टूडेंट्स, यहाँ पे बात किया गया कि मानसून जो बेसिकली अल नीनो का जो इफ़ेक्ट है वो किस तरीके से इफ़ेक्ट करेगा वो डिपेंड करता है हमारा इंडियन ओशियन डाइपोल के ऊपर में। यहाँ पे इंडियन ओशियन डाइपोल के बारे में हमने प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर डिस्कस किया है, आप वहाँ पे जाके देख सकते हो। अगर इंडियन ओशियन डाइपोल यहाँ पे पॉजिटिव अगर देखने के लिए मिलता है तो offset of El Nino event की वजह से आपको जो यहाँ पे जो जो नेगेटिव एंड न्यूट्रल के अंदर जो डेफिसिट रेन है वो मोर देखने के लिए मिलेगी। और पॉजिटिव आपको इंडियन ओशन डाइपोल है तो उसके अंदर आपको मोर इफेक्ट el nino का नहीं देखने के लिए मिलेगा। सेंटर के द्वारा कुछ यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ कैरी की गई हैं कि आने वाला ईयर इलेक्शन ईयर भी है इंडिया के अंदर, कोई अनस्टेबल सिचुएशन है वो क्रिएट ना हो। तो सबसे पहले तो जो एमएसपी है उसे इंक्रीज़ किया, जो हमारी खरीफ की जो क्रॉप्स हैं उनके लिए जो एमएसपी है हमारी गवर्नमेंट के द्वारा, चाहे वो पैडी हो चाहे पल्सेज हो, सभी के लिए जो एमएसपी है वो यहाँ पे इंक्रीज़ किया गया है। वीट, शुगर और राइस का अगर हम स्टॉक की बात करें तो इंडिया के अंदर प्रेजेंटली एक कंफर्टेबल स्टॉक है इन ग्रेन्स का। इसी के साथ साथ आप देखिए कि एडिबल ऑयल्स एंड पल्सेज में अगर हम बात करें, जो मंसूर है, अरहर है, उड़द है, ये सब यहाँ पे इफेक्ट ना हो तो यहाँ पे एमएसपी प्रोवाइड किया गया है गवर्नमेंट के द्वारा। तो सप्लाई साइड मैनेजमेंट के रिगार्डिंग में कंप्लीटली जो अडोप्शन है, कंप्लीटली जो नए प्रोसीजर है उनको अडोप्ट किया गया है गवर्नमेंट के द्वारा, मानसून el nino का जो इफेक्ट है वो ना देखने के लिए मिले। इसके अलावा गवर्नमेंट के द्वारा इरिगेशन एंड प्रोक्योरमेंट को मिनिमम सपोर्ट प्राइस में अश्योर करने के लिए दो स्टेट्स के अंदर में यहाँ पे जो वाटर अवेलेबिलिटी है, जो वीट है, राइस है, उसकी यहाँ पे बात की गई है, जिसमें पंजाब और हरियाणा को बेसिकली बताया गया है कि वहाँ पे सरप्लस वो इनका जो प्रोडक्शन है वीट एंड राइस का, वो हमारे यहाँ पे स्टेबिलिटी है या जो हम बात करें जो स्टॉक है उसको नहीं रिड्यूस होने देगा। तो ये सब कुछ यहाँ पे इम्पोर्टेंटली बात की गई है। इसके अलावा एलाइड जो सेक्टर की एक्टिविटी है जिसके अंदर हॉर्टिकल्चर है वो यहाँ पे लेस वल्नरेबल है, डेयरी सेक्टर है लेस वल्नरेबल हैं, तो इनके ऊपर भी गवर्नमेंट को ध्यान देना चाहिए। प्रॉपर पॉलिसी सपोर्ट है, इंसेंटिवाइज करने की ज़रूरत है, जिससे कि हमारे जो फार्मर्स हैं वो एग्रीकल्चर से ना उनके जो अलाइड सेक्टर्स हैं उससे अच्छी जो एजुके अच्छा जो मनी है वो जनरेट कर सके, उनको उनका जो एग्रीकल्चर की प्रोडक्टिविटी जो el nino से इफेक्ट होने वाली है उसको यहाँ पे बेसिकली रिकवर किया जा सके। तो स्टूडेंट्स ये हमारा यहाँ पे कोई editorial discussion थे। तो thank you students, thank you very much.